इसका कोई स्वाद, रंग या गंध नहीं है और हम अक्सर इसके आर पार देख सकते हैं। पृथ्वी का 70 प्रतिशत से ज़्यादा हिस्सा इससे ढका है। महासागरों और नदियों से निकलकर ये बादलों के ज़रिए वापस आता है। यह हमारे शरीर का लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा है। हमारे चारों तरफ़ और अंदर इतना पानी है कि हम इसे नजरअंदाज कर सकते हैं, लेकिन बाकी के सौर मंडल में तरल पानी का मिलना नामुमकिन है। हमारे ग्रह पर इतना ज़्यादा पानी क्यों है और ये कहाँ से आया? शायद आप जानते हो कि वाटर मॉलिक्यूल के दो मूल भाग होते हैं। पहला हाइड्रोजन, एक ऐसा एलिमेंट जो लगभग हमारे ब्रह्मांड की शुरुआत से ही मौजूद है। कई करोड़ साल बाद जब तारे बनने लगे तो ऑक्सीजन वजूद में आई। इन एलिमेंट्स के सेंटर में इतना ज़्यादा दबाव था कि हाइड्रोजन एटम्स आपस में जुड़कर हीलियम बने और हीलियम ने आपस में जुड़कर हेवी एलिमेंट्स बनाए, जैसे बेरिलियम, कार्बन और ऑक्सीजन। इस प्रोसेस को न्यूक्लियोसिंथेसिस कहा जाता है। जब तारे कोलैप्स हुए और सुपरनोवाज में विस्फोटित हुए तो ये नए एलिमेंट्स पूरे ब्रह्मांड में फैल गए और उन्होंने मिलकर H2O की तरह नए कंपाउंड्स बनाए। ये पानी के मॉलिक्यूल्स उस धूल के बादल में मौजूद थे जिससे हमारा सौरमंडल बना और हमारे ग्रह के बनने के बाद उससे और ज़्यादा टकराए। लेकिन एक बड़ा सवाल है जिसका जवाब हमारे पास नहीं है, पृथ्वी पर कितना पानी आया और कब आया? एक थियरी के मुताबिक जब पृथ्वी की चट्टानें बनी तो इस पर कम मात्रा में पानी मौजूद था। ज़्यादा तापमान और इर्द गिर्द एटमॉस्फेयर ना होने से वो भाप बनकर वापस अंतरिक्ष में चला गया होगा। पानी ग्रह पर ना रह पाता अगर करोड़ों साल बाद हमारा पहला एटमॉस्फेयर आउट गैसिंग नाम के प्रोसेस के ज़रिए न बना होता। ये तब हुआ जब पृथ्वी के अंदर की पिघलती चट्टान ने वोल्केनिक गैसेस को सतह पर छोड़ा, जिससे ऐसी परत बनी जिसने बाहर जाने वाले पानी को रोके रखा। तो फिर पानी ग्रह पर वापस कैसे आया? वैज्ञानिकों को शक है कि ज़्यादातर पानी बर्फीले कॉमेट्स द्वारा लाया गया या फिर एस्टेरॉयड्स द्वारा, जिन्होंने करोड़ों सालों तक पृथ्वी पर बमबारी की। रिसर्च ने इस थियरी को चुनौती दी। कार्बोनेसियस कॉन्ड्राइट मीटियोराइट्स की जाँच में, जो हमारे सौरमंडल के जन्म के तुरंत बाद बने, वैज्ञानिकों ने पाया कि न सिर्फ़ उनमें पानी है, बल्कि उनकी मिनरल केमिकल कंपोजिशन भी पृथ्वी की चट्टानों और एस्टेरॉयड के उन सैंपल्स से मिलती जुलती है, जिनका निर्माण उस समय हुआ जब हमारा ग्रह बना। इससे पता चलता है कि पृथ्वी पर शुरुआत में ही पर्याप्त मात्रा में पानी था, जो एटमॉस्फेयर न होने के बावजूद यहाँ रुक सकता था। हालाँकि एस्टेरॉयड्स भी करोड़ों साल में बहुत पानी लाए होंगे। अगर ये सब सच हुआ।
तो जीवन का निर्माण पहले लगाए गए अंदाजे से कहीं पहले हुआ होगा। इसलिए हम अभी तक निश्चित तौर पर नहीं जानते हैं कि पृथ्वी पर पानी इसके शुरुआत से है या बाद में आया, या दोनों तरह से, चाहे जो भी हो। वो पानी जो हमारे घर में है या पीने के फव्वारे में या नल में, ये पानी पास की किसी झील या नदी से नहीं आया है। इसे यहाँ पहुँचने से पहले एक अलौकिक और रोमांचक सफ़र तय करना पड़ा। प्रकृति की रक्षा और संरक्षण हर देश, कंपनी और समुदाय की प्राथमिकता होनी चाहिए। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसके लिए कौन-कौन से ठोस कदम उठाए जा सकते हैं, तो ed dot ted dot com slash earth school पर जाएँ।